Hello friends, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो शुरुआत कर दी है मैंने अपने घर की क्लीनिंग से। सबसे पहले मैंने शुरुआत कर दी है हॉल से। तो सारे जितने भी आप लोगों को कंबल दिख रहे हैं उठने वाले, जैसे कि एसी चलता है ना अगर तो तो थोड़ा बहुत ठंडी मतलब रहती है। तो सबसे पहले सारे कंबल हो गए हैं और जो सोफे में बेडशीट डली हैं ये सब निकाल के मैं रख दूँगी धुलने के लिए। और आज ना धूप अच्छी करके रखा है, तो मैं सोच रही हूँ ना सारे जितने भी मतलब तो सारे कंबलों को ना इकट्ठा करके मैंने पहले ही रख दिया है। बस अब इसमें मैं डाल देती हूँ दूसरे बेडशीट। तो इस बार ना दोनों में एक सेम सेम बेडशीट डालूँगी, पिछली बार अलग अलग मैंने डाल दिया था। तो ब्लू वाली मैंने बेडशीट लेके आई हूँ, तो जो दूसरे वाले सोफे में डली है ना उसको भी मुझे साफ़ करना। आज ना बहुत सारे कपड़े हैं जो खासकर बेडशीट हो गई या जो पतले वाले कंबल होते हैं, वो मोटे वाले कंबल ऑफ कोर्स नहीं है, तो पतले वाले ही अभी ओढ़ते हैं, तो उनको मैं सबको लगा दूँगी मशीन। तो दो तीन बार अगर मशीन चल जाएगी ना सारे कंबल धुल जाएंगे। तो बस इसमें मैं डाल देती हूँ ब्लू वाला जो बेडशीट है वो, और थोड़ा सा इधर उधर करके ना साफ़ सफाई भी कर देंगे। और आज है मेरे मयंक का जन्मदिन, तो आज है बीस जुलाई का ये वीडियो है, सॉरी उन्नीस जुलाई, सॉरी बीस जुलाई का सुबह का वीडियो है, यानी कल का। तो उसके थोड़े से ना क्लीनिंग का भी काम हो जाएगा इसी के साथ ही साथ ना, और जन्मदिन के लिए भी साफ़ सफाई हो जाएगी। तो मुझे ना वे जो दो तीन पर्दे हैं वो भी साफ़ करने हैं, जैसे kitchen का पर्दा हो गया ना, काफ़ी गंदा हो गया है, और बच्चों के रूम का, क्योंकि आते जाते उसमें हाथ पोंछते रहते हैं बच्चे खाना खाने के बाद, या हाँ जैसे हम ही निकलते हैं वहाँ से तो थोड़े बहुत हाथ तो लग जाते हैं ना, तो kitchen का ना पर्दे बहुत गंदे हो गए हैं। तो आज तो नहीं, कल मैं kitchen के पर्दे को सोच रही हूँ कि निकाल के मतलब थोड़ी थोड़ी करके अगर धूप करेगा तो कल साफ़ करूँगी। इसके बाद थोड़ा सा झाड़ू लगा देती हूँ, और अभी पूरे घर में ना झाड़ू बाकी है। इसके बाद मैं बच्चों के रूम में आ गई, तो बच्चों के रूम को मैं बहुत सारी वीडियो आप लोगों के साथ मतलब डेली शेयर करती हूँ। तो बस थोड़ा सा जल्दी से मैं यहाँ का क्लीनिंग का काम कंप्लीट करती हूँ, ज़्यादा मैंने वीडियो यहाँ का नहीं शूट किया। और बस सबसे पहले उनकी बुक्स वुक्स जितनी भी सारी चीज़ें थी वो मैंने इकट्ठा किया, टॉवल टूबल है, ये तो डेली का ही काम है। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि house wife का एक क्या है, सेम routine रहता है डेली का। कभी कभार का होता है कि कहीं जाना हुआ कहीं आना हुआ तो हम चेंज वीडियो डाल सकते हैं, नहीं तो डेली का ना हमारा सेम ही routine होता है। जैसे हम खुद देखते हैं ना तो हमें मुझे खुद लगता है है कि आ, मैं तो एक जैसी वीडियो डालती हूँ, पर क्या है कि काम ही ऐसा है हमारा कि एक जैसे ही है, आ, है डेली का वही काम। तो मैं सोचती रहती हूँ ना आज डिफरेंट क्या डालूँ, आज डिफरेंट क्या डालूँ। जब एक दिन की वीडियो बन जाती है तो दूसरे दिन के लिए सोचती रहती हूँ कि कल कैसी वीडियो बनाऊँ, तो थोड़ा सा डिफरेंट रहे, थोड़ा सा अलग रहे, आप लोगों को पसंद आए। तो यही बस चलता रहता है। और बच्चों के रूम का जो बेडशीट है ना उसको भी मैं निकाल के रख देती हूँ धुलने के लिए। फिर बेडशीट मैं बाद में डालूँगी, पहले झाड़ू पोछा वाला काम ये कंप्लीट करती हूँ, और जो बेडशीट डालना है तो मैं बाद में फिर देख यहाँ का मतलब देखती रहूँगी। अब यहाँ का फ़िलहाल और ना काम करते करते थोड़ा सा लेट भी हो गई थी आज।
तो क्योंकि बच्चों को छोड़ने के बाद फिर ब्रेकफास्ट बनाई, ब्रेकफास्ट के बाद फिर क्लीनिंग में लगी तो थोड़ा सा लेट हो गया था। तो अब जल्दी जल्दी मशीन मैंने लगा दिया है पहले ही, तो एक राउंड के कपड़े धुल चुके हैं, तो एक कंबल दोनों धुल चुके हैं, इनको अच्छे से ना दो तीन बार निचोड़ के पानी में रख दिए, एक एक टब में डाल दिए हैं। थोड़ा थोड़ा मैंने डाल दिया है कंफर्ट, क्योंकि जो इसमें स्मेल जो ना रहे, अच्छी सी खुशबू रहती है ना इनमें धुलने के बाद भी। तो इसको ना दस मिनट के लिए मैं ऐसे छोड़ दूँगी, इसके बाद फिर उसको ना मतलब ड्रायर में डाल दूँगी सूखने के लिए। तब तक हमारे कपड़े धुल रहे हैं, तब तक मैं आ गई हूँ kitchen में। तो kitchen में मुझे क्लीनिंग करना है। kitchen के जो फ्रिज है ना, फ्रिज के नीचे का जो एरिया है, है जगह है, तो वहाँ बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। परसों क्या था कि बच्चे कुछ चावल वावल फ्राई कर रहे थे, तो राई जो होती है ना मस्टर्ड, वो गिर गिर गई थी, तो वहाँ बहुत ज़्यादा नीचे फैल गई है। और बाकी तो मैंने साफ़ कर लिया था, पर फ्रिज के नीचे ना रह गया है। तो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, मतलब वहाँ पानी भी गिरता ना फ्रिज का, आ, तो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। और ये वाला एरिया जहाँ लहसुन प्याज टमाटर ये सब चीज़ रखी रहती है ना, ये भी मुझे साफ़ करना काफ़ी गंदा हो गया था। बस लगते हैं क्लीनिंग के सबसे पहले काम में। तो सबसे पहले जो है ना ये फ्रिज के नीचे का जगह है, तो ये पानी जहाँ गिरा खाली मतलब सूखे पोंछे से मैं इसको पहले साफ़ कर लूँगी और फिर सब हटा के और फिर साफ़ करना है। इसके बाद टोकरियों के जो पेपर डले हुए हैं ना, उनको भी मुझे साफ़ कर मतलब चेंज करना है, गंदा हो गया था। और एक गीला कपड़ा लेकर टोकरी को मैंने साफ़ कर दिया है। धुलने लायक ऑफकोर्स नहीं थी, नहीं तो धुलने के लिए मैं रख देती, बस थोड़ा सा कपड़े मार दिया ना तो साफ़ हो गई है। और इनमें सब में मैं पेपर डाल दूँगी अलग अलग करके और सभी में। और थोड़ा सा ना अभी सब्ज़ी लेके आए थे कल, तो आलू मैंने ऐसे अलग से ही रख दिया था। प्याज की जो टोकरी है मैं अलग रखी हूँ, हॉल में जो टेबल रखी है ना उसके नीचे बड़ी टोकरी रखी हो, तो प्याज मैं वहाँ पास रखी हूँ, तो यहाँ हम नहीं रखती इकट्ठा, क्योंकि इस टाइम ना प्याज बहुत ज़्यादा जल्दी ना ख़राब हो जाती है, फिर स्मेल सी आने लगती है। एक ही वहाँ रखी है तो बीच बीच वहाँ से मैं छाँटती रहती हूँ, टोकरी है बड़ी। बाकी की जो प्याज है रैक में टंगी हुई हैं kitchen के ही। इसके बाद ये जो टोकरी है इसमें लहसुन रखी हुई हैं, तो ऊपर वाला एरिया मैं सबसे नीचे वाले में कर दी हूँ। और जो ऊपर का जो टोकरी का एरिया खाली हो गया है ना, इसमें कढ़ाई रख दी, सारी टोकरियाँ मैंने इकट्ठा करके रख दी हूँ। और क्योंकि फिर फैली रहती है ना, कम से कम व्यवस्थित रखी रहेंगी। तो चलिए फटाफट से लगाते हैं यहाँ पास झाड़ू, फिर पोछा लगाते हैं, फिर जैसे का तैसा था ना फिर वैसा ही करते। तो kitchen के ना डेली डेली काम कहीं ना कहीं से निकल ही आते हैं। ऐसा नहीं है कि एक दिन हम साफ़ करते हैं तो फिर आ, कल का काम नहीं होगा, वो डेली का काम रहता ही रहता है। जैसे हम कितना भी काम कर लें, सोचते हैं कि कल आज कपड़े धो लिए कल नहीं रहेंगे, पर ऐसा नहीं है, कपड़े निकल ही आते हैं। और क्या कि मैं दो तीन बोतल, जैसे आप लोगों ने पानी देखा है अभी, पानी मैं स्टोर करके रखती हूँ। कभी कभी क्या होता है ना, बिजली नहीं रहती या पानी मोटर ख़राब हो जाती है ना, जो पीने वाला पानी आरओ का पानी हो इस तरह मैं फ़िल्टर करके ना रख लेती हूँ, क्योंकि ये भी बहुत काम आता है। और अक्सर होता है जब पानी नहीं रहता ना तो कभी लाइट नहीं रहेगी या कुछ भी कुछ प्रॉब्लम फिर हो जाती हैं तो मैं तीन चार बोतल ना पानी स्टोर करके रखती रहती हूँ कि पानी की कमी ना पड़े। बस मैंने वहाँ पास क्लीन किया। इसके बाद झाड़ू पोछा मेरा कंप्लीट हो गया था। फिर मैं कुछ ढूंढ रही थी यहाँ पास डोर में तो फिर मैंने देखा कि जो चीज़ें ज़रूरत की है वो तो रखी है, जो ज़रूरत की नहीं है वो भी पड़ी हुई हैं। तो फिर मैंने तीनों रैक को ना साफ़ किया, उनमें पेपर डाला, पेपर बिछा के जो पेपर ख़राब थे, जो चीज़ें जैसे कुछ दवाई गोलियाँ थी ना, सबका एक्सपायरी डेट हो गया था जिनका, वो सब मैं निकाल के फेंकी। वो घर का बस पूरा काम कंप्लीट होगा, डस्टिंग का काम मेरा बाकी था, फिर जाना था नहाने के लिए। तो मैंने सोचा चलो जब काम में लगी गई हूँ तो अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। कुछ छोटे मोटे पेपर होते हैं जो हम कहीं से आते हैं ऐसे ही रख देते हैं। तो सारे पेपर को ना मैं सब एक पॉलीथीन ले ली हूँ ना बैग तो उसमें सारे इकट्ठा करके रख देती हूँ कि स्थायी रहेंगे यहाँ वहाँ से ना मतलब चीज़ें अगर हम जल्दी ढूंढते हैं तो मिल भी जाएँगी। तो बस मैं सब चेक कर करके वही यहाँ पास लगी हुई थी। अभी कबर्ड का जो बीच का एरिया टीवी यूनिट का, ये भी मुझे क्लीन करना है, दूसरे साइड का भी है। तो फ़िलहाल आज तो नहीं करूँगी क्योंकि लेट भी हो गया है, कपड़े वपड़े भी धुलते टाइम ना, क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा थे, जैसे कि आप लोगों ने अभी आगे देखेंगे। तो कपड़े बहुत हो गए थे तो इसीलिए मैंने फटाफट से काम किया, फिर नहाया। इसके ये सारे कपड़े मैंने धुल के डाल दिए थे और सूख भी गए हैं, बारह बजे के आसपास का टाइम होगा। और बाकी के छोटे मोटे जो कपड़े थे नहाने के, मेरे बच्चों के, इनके सबके ना, वो सारे कपड़े मैंने हाथ से धुल लिए हैं। और पहले मैं फ़ोल्ड कर रही थी कि फ़ोल्ड करके लेके जाऊँगी, मगर धूप इतनी ज़्यादा करके रखा था कि बहुत ज़्यादा धूप लगने लगी थी। मैंने सारे ऐसे ही निकाल लिए कि मैं जल के ना नीचे फ़ोल्ड कर लूँगी कपड़ों को। बस जो कपड़े भी धुल के लेके आई हूँ हाथ से, उनको मैं फैला दूँगी। तो चलिए इनको मैंने फैला दिया है, तब तक मैं सूख जाएँगे अगर बारिश भी आती। इसके बाद इसी देर शाम का टाइम है, करीब पाँच बजे के आस पास का, और मौसम ना बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा था और मुझे बनाना था शाही पनीर, तो उसकी मैं जल्दी से तैयारी कर लेती हूँ, कहीं कि ना अगर बिजली चली गई तो मैं फिर जो है कि प्याज व्याज ये सब चीज़ें नहीं पीस पाऊँगी। तो अभी फ़िलहाल ना बहुत टाइम था, पहले जो ये वाला काम है मैं निपटा के और पीस के रख दूँगी, ताकि मतलब अगर बिजली जाती भी है तो कम से कम मेरा जो खाना बनाने का टाइम है, प्रोसेस है, वो रुकेगा नहीं। बाकी का दूध भी आ गया था, मैंने रख दिया पकने के लिए। तो इसमें पाँच छः मैंने टमाटर ले लिए मीडियम साइज़ के, और चार मैंने प्याज ले लिए थे, लहसुन, मिर्च, अदरक और ये सब चीज़ें मैं कट करके और एक ही साथ ना रख दूँगी उबलने के लिए।
मतलब आगे की वीडियो आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में देखने को मिलेगी। इस ब्लॉग में बस इतनी तक ही वीडियो रहेगी, ज़्यादा बड़ी मैंने नहीं की है। और जैसे कि बर्थडे वाला ब्लॉग है, आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में देखने को मिलेगा। तो चलिए इस ब्लॉग को यही पास मैं ख़त्म भी करूँगी। मिलती है आप लोगों को से नेक्स्ट ब्लॉग। वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।